चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मेरा हुवे कफन स्वदेशी मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उसकाम में लगा हूं अब जिनको स्टोन बार बार बनता है उनको एक तो चूना तो नहीं ही खाना फिर क्या करना है वह आप चाहें तो लिख लीजे एक मैडिसिन मैं बताता हूं होमियोपैथी की है वो आपको किसी भी होमियोपैथी शॉप में मिलेगी उसका नाम है बर्बेरिस अंग्रेजी में A-B भी होता ना A-B तो B-E-R-B-E-R-I-S B-E-R-B-E-R-I-S बर्बेरिस ये एक शब्द है इसके बाद आगे एक और शब्द है वल्गेरिस उसमें दूसरा वाला भी है V-U-L-G-A-R-I-S बर्बेरिस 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 आगे लिखते ना है मदर टिं यह उसकी पुटेंशी है वो दुकान वाला समझेगा वो आपके लिए नहीं अब यह दवा लेनी है पंद्रे बूदें एक चौथाई कप पानी गुन-गुना उसमें पंद्रे बूदें इस दवा की डाल दी है और दिन में तीन से चार बार पीना है सुबह दुपर शामरा हो या तो किड्डी में हो या यूरेत्रा के आसपास हो मुत्रपिंट में हो वो सभी स्टोट को डिजॉल्व करके लिए लिकाते हैं चौथाई पानी चौथाई कप गुन-गुना पानी रस से पंद्रे बूदे चार बार लेना है एक से बेड़ महीने लगातार लेना दो महीने भी ले सकते हैं इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं लगबन मैंने देखा है 99% केस में दो महीने में ही सब तूट के निकल जाता और उसके बाद एक दूसरी दवा जरूर लिख लिए ये तो है जब तूट के निकल गया दुबारा भविश में कभी ना बने उसके लिए एक दवा लिख लिखे क्योंकि बहुत लोगों को बार बार टेंडेंसी है इक बार तूट के निकल गया बहुत अच्छा अब कभी दूबारा नहीं आना चाहिए उसके लिए एक दवा है C-H-I-N-A चाइना C-H-I-N-A चाइना और उसके आगे लिखना है 1,000 एक हजार नमबर ये लिक्विट फॉर्म में दवा ले दिए इसकी दो दो बून सीधे जीप पर डाल दिए सुबह दूपर शाम बस एक ही दिन मे तीक बार दे दीजे फिर भविश्य में कभी भी दुबारा इस्टोन नहीं बनेगा नहीं पहले बर्बरिस लेना फूरा इस्टोन आपका निकल जाए उसके बाद आप चाहिना लेना है जिनना तो स्टोन है नहीं बढ़े नहीं बिल्कुल नहीं ये गल्दी मत करिये लिए लेना है तीन बार लेना है दो दो ड्रॉप सीधे जीब पर डाले हो सुबह, दुपह, शाम बर्बरिस तीन महीने तो मैक्सीमम हो गया, एट्मोस्ट हो गया, एटलीस दो महीने एक ही दिन लेना है तीन डोस बस वो सफीशेंट है